गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। तो Chemical Kinetics चैप्टर पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे। इससे पिछले वीडियो में आपने पढ़ा था integrated rate equation for zero order reaction. आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे integrated rate equation for first order reaction. तो सारे बच्चे फटाफट पहले से हेडिंग लगाएंगे integrated rate equation for first order reaction. तो हमने यहां पर क्या करना है, एक फॉर्मूला डिराइव करना है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए। जैसा आपने इससे पिछले वाले वीडियो में देखा होगा, हमने जीरो ऑर्डर के लिए रेट इक्वेशन दिखाई थी आपको, यानी रेट कांस्टेंट यानी के की वैल्यू का पता किया था, के के लिए जो फॉर्मूला है। क्लियर। तो आज हम जो है फर्स्ट ऑर्डर के लिए ये सारी चीजें करने वाले हैं, यानी हम integrated rate equation for first order reaction में रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला डिराइव करेंगे। क्लियर। रेट कांस्टेंट मतलब के। तो बच्चों सबसे पहले हम रिएक्शन लिखेंगे। एक रिएक्टेंट है, वो डिग्रेड हो रहा है और क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है। तो इसके लिए जो रेट था वो था minus D R by D T equal to, और जो बच्चों हमारा रेट कांस्टेंट है वो किस पे डिपेंड करेगा, रिएक्टेंट की मोलर कंसंट्रेशन की पावर वन। वन क्यों लिखा, क्योंकि यहां पर फर्स्ट ऑर्डर है। इससे पिछले वाले वीडियो में आपने यहां पर जीरो देखा हुआ, क्योंकि वो जीरो ऑर्डर है, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करता है। लेकिन यहां पर मोलर कंसंट्रेशन की पावर वन होगी क्योंकि ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। क्लियर। अब इसको और आगे बढ़ाओ तो डी आर बाई आर, इस आर को मैं यहां ले रहा हूं, डी टी को मैं उधर ले जा रहा हूं, ठीक है, इक्वल टू माइनस के डी टी, ठीक है। अच्छा, अब क्या करेंगे बच्चों, इंटीग्रेट करेंगे बोथ साइड, है ना। तो इंटीग्रेट करने से ये हमें मिल जाएगा एल एन आर की molar concentration equal to minus K T plus I, और जो आई है उसका, आ, नाम है इंटीग्रेट, इंटीग्रेशन कांस्टेंट, है ना। क्लियर। लास्ट वाले वीडियो में आपने देखा होगा। अब देखो, चलो इसको आप मान लो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है भाई। अब देखो बच्चों, अगर मैं t की जगह मैं जीरो रखता हूं, यानी शुरुआती में, ठीक है, टाइम इस समय जीरो है, तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा होगी, यानी अभी रिएक्टेंट जो है डिग्रेड होना स्टार्ट नहीं हुआ है। तो बच्चों जो हमारे पास मोलर कंसंट्रेशन है उसको हम कैसे लिखेंगे, इस तरह लिखेंगे, यानी R will become R zero. R zero का मतलब क्या हुआ, इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, और आर का मतलब क्या हुआ कि, अ, रिएक्टेंट की वो कंसंट्रेशन जो टी टाइम के बाद हमने देखी है। तो अभी तो टी तो टाइम हुआ नहीं, जीरो है, तो आर क्या होगा, आर जीरो, ठीक है। अब क्या करते हैं बच्चों, ये आर जीरो को यहां रखते हैं, है ना, तो ये बन जाएगा एल एन आर की जगह में क्या हो जाएगा, R zero equal to minus K, और टी की जगह में क्या होने वाला है, जीरो, तो इंटू जीरो प्लस आई। तो बच्चों यहां पर हो जाएगा हमारे पास L N R zero equal to I, तो आई की वैल्यू क्या होगी, एल एन आर जीरो। तो इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर टू। तो बच्चों अब हम क्या करेंगे, देखो जो आई की वैल्यू है वो इक्वेशन नंबर वन में पुटअप कर देंगे। क्लियर? तो यहां पे हम लिखेंगे put the value of I in equation, equation number one. तो अब देखो क्या बना, L N, equation number one कौन सी है, L N R equal to minus K T plus L N R zero हो गया। अच्छा, ये हमारे पास आ गई इक्वेशन नंबर थ्री। ये बहुत काम की इक्वेशन है ना, इसको हम आगे देखेंगे। इतना हो गया। चलो अब थोड़ा इसको रीअरेंज करते हैं तो कैसा बनेगा, देखो L N R by R zero equal to minus K T, ऐसा लिख दिया। ठीक है, अब देखो बच्चों यहां पर के हमने मालूम करना है, K equal to one by T, और यहां पर आ जाएगा L N R zero by R. ये मेन है, ये कई बार इसको ऐसे, अच्छा इसको आप लॉग के फॉर्म में लिखेंगे तो ये आ जाएगा K equal to one by T, और यहां लिखेंगे बच्चों देखो वन बाई टी नहीं, यहां करते हैं टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, मालूम है ना, मतलब लॉग लगाते हैं तो यहां आ जाएगा log R zero by R, बस। तो ये हो गया हमारा rate constant for first order reaction. समझ में आ रही बात? अच्छा, जो आर जीरो है, आर जीरो क्या है, initial concentration of reactant, initial concentration of reactant है ना। और जो बच्चों आर है, आर क्या है, concentration of reactant At time t, t time पर, ये किसी भी टाइम पर आप पता करना चाहते हो कि कितनी कॉन्सेंट्रेशन हुई है तो वो आर होगी, ठीक है। और के हमारे पास क्या है, रेट कांस्टेंट है, है ना, तो K equal to rate constant. Clear? तो नोट करो फटाफट। तो बस ये हो गया हमारे पास, है ना, क्लियर? नोट करो जरा फटाफट। अच्छा देखो, इतना मिटा दो मैं, इतना हो गया हमारे पास, है ना। तो कुछ ज्यादा करना नहीं, बस आपको थोड़ा सा इक्वेशन का ध्यान रखना क्या है। अब देखो बच्चों, कई बार इस इक्वेशन को हम कैसे लिखते हैं, ऐसे भी लिखते हैं। देखो K equal to 2.303 by T log A by A minus X, ऐसे भी लिखा जाता है। अच्छा, what is a? मान लिया जाए कि जो हमारे पास रिएक्टेंट है यानी आर है, उसकी जो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है वो ए मोल पर लीटर है, ठीक है। देखो, initial concentration of reactant is A mole per litre, है ना, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है। और टी टाइम के बाद, after T time, after T time X mole per litre will decompose. T time के बाद ए से एक्स मोल निकल जाते हैं। तो बच्चों जो कंसंट्रेशन बचेगी वो कितनी बचेगी, A minus X mole per litre, ये तो बचेगी। तो वही हुआ यहां पर देखो, ए मतलब रिएक्टेंट की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है और ए माइनस एक्स मतलब रिएक्टेंट की वो कॉन्सेंट्रेशन है जो टी टाइम के बाद आपको दिखा रहा है। तो दोनों फॉर्मूले एक ही हैं, बस थोड़ा लिखने का तरीका अलग-अलग। तो बच्चों ये जो है रेट इक्वेशन हो गया for first order reaction. Clear हो रहा है? ठीक है, चलो अब, अब जो है अगर मैं आपको ये बोलूं कि मुझे दो डिफरेंट टाइम पर रेट कांस्टेंट मालूम करना है, दो डिफरेंट टाइम पर, है ना। एक चीज हमेशा ध्यान रखना बच्चों, अभी जो हम रेट कांस्टेंट देख रहे हैं ना वो रिएक्टेंट की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन और फाइनल कॉन्सेंट्रेशन के बीच है, ठीक है। यानी यहां पर t इक्वल टू जीरो है और दूसरी तरफ है t इक्वल टू कोई भी टाइम हो जाएगा, कोई भी टाइम, इनिशियल और फाइनल, इनिशियल और फाइनल, क्लियर। अगर मैं ये बोलूं कि मुझे जो है T one and T two के बीच रेट कांस्टेंट चाहिए, समझो मेरी बात, इनिशियल का मतलब क्या हुआ, जीरो से लेकर और बीस मिनट तक या सेकंड तक करेंगे, सेकंड बीस सेकंड तक, तो ये हमारे पास हुआ टी जीरो और ये टी हुआ ना, तो ये रहा, ये मतलब ऐसा लिखेंगे हम इसे, है ना, यानी टी जीरो पे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन आर जीरो है और बीस सेकंड बाद उसकी कंसंट्रेशन इतनी रह जाती है, तो इसके लिए रेट इक्वेशन नहीं हुआ। लेकिन अगर मैं बोलूं बच्चों कि मुझे पांच सेकंड से लेकर और पंद्रह सेकंड के बीच रेट कांस्टेंट देखना है, तो कैसे पता करेंगे? यानी यहां पर जो है टी वन है और यहां पर टी टू है, तो तब मेरे लिए रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला क्या होगा, अब ये निकालेंगे। तो बोलने का मतलब यह है कि दो डिफरेंट टाइम इंटरवल के बीच रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला क्या होगा उसको हम डिस्कस करेंगे। समझ गए मेरी बात? तो चलो नेक्स्ट आप हेडिंग लगाओ, rate constant for two different time interval, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास हो जाएगा बच्चों rate constant for two different time interval, ठीक है। और दो डिफरेंट टाइम इंटरवल कौन से है, एक तो हमारे पास टी वन है और दूसरा क्या है, टी टू है। क्लियर हो रहा है? ठीक है, चलो देखते हैं। तो जो हमारे पास अभी जो फॉर्मूला मैंने लिखा था पहले उसको लिख लेते हैं। L N R equal to क्या था, minus K T plus L N R zero, ऐसा कुछ था, ऐसा हमने निकाला था अभी, ठीक है। अब देखिए बच्चों, अगर टाइम टी वन हो तो जो हमारे पास आर है वो क्या हो जाएगा, आर वन, और अगर टाइम टी टू हो तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी, are to, ऐसे हो जाएगी। क्लियर? तो अब देखो ये वैल्यू यहां रखो तो क्या बन जाएगा, देखो L N R one equal to minus K T one plus L N R zero. Initial concentration तो जितनी है उतनी रहेगी। चलो इसको मान लो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। दूसरी लिखो L N R two equal to minus K T two plus L N R zero, ठीक है। इसको मान लो आप इक्वेशन नंबर टू।
अब क्या करेंगे बच्चों, इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू को घटा देंगे, है ना। तो नेक्स्ट हमारे पास है subtraction of equation two from equation one, ठीक है। तो अब क्या होगा देखो, L N R one minus L N R two, clear, equal to minus K T one, ठीक है, माइनस, तो क्या हो जाएगा बच्चों, minus K T two, minus K T two minus K one. अच्छा, L N R zero plus और माइनस दोनों कट जाएंगे, तो ये हमारे पास लास्ट इक्वेशन आ जाएगी, क्लियर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कैसा हो जाएगा बच्चों, हम देखो यहां करेंगे L N R one minus L N R two equal to K T two minus T one, ऐसे आ जाएगा ये, ठीक है। और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो बच्चों, L N R one by L N R two equal to K T two minus T one, ठीक है। अब उसको उसी फॉर्म में लिखते हैं, देखो K equal to one by T two minus T one L N R one by R two, ये देखो उसी फॉर्म में आ गई, ठीक है। अब इसको ऐसे भी ले सकते हैं, K equal to two point three zero three by T two minus T one log R one by R two, बस हो तो गया ये, देखो उसी तरह आ गया, सेम टू सेम है, है ना। अच्छा, आर वन क्या है, टी वन टाइम पर, टी वन टाइम पर रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन है, और are to क्या है, टी टू टाइम पर रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन है। तो आपको दिया होगे टी वन और टी टू, सॉरी टाइम दिया होगा टी वन और टी टू, किन दो टाइम के बीच निकालना है, और कॉन्सेंट्रेशन दी होगी, तो आप आराम से रेट कांस्टेंट का पता कर सकते हो। तो बच्चों ये, ये जो हमने निकाला है ना, ये दो डिफरेंट टाइम इंटरवल पर बना है, और वो जो हमने पहला लिखा था वो कितने पर है, इनिशियल और फाइनल कॉन्सेंट्रेशन, टी जीरो और कोई भी दूसरा आप टाइम ले लो। क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है? तो नोट करो फटाफट, बहुत इजी है, कुछ ज्यादा माथा पच्ची इसमें करनी नहीं है, ठीक है बच्चों। चलो तो अब जो है हम बात करेंगे ग्राफ की, है ना।
ठीक है, पानी पी लो मैं भाई, गर्मी आज बहुत ज्यादा है। चलो अब देखो बच्चों, फर्स्ट ऑर्डर, अ, रिएक्शन के कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं और उसके बाद दो ग्राफ बनाएंगे, है ना। ये देखेंगे कि जो है स्लोप हमारा क्या होता है, है ना। तो चलो, तो लिखेंगे examples of first order reaction. वैसे मैंने आपको लिखा ही रखा है, लेकिन फिर भी आप रिवाइज कर लो। Examples of first order reaction, है ना। देखो पहला एग्जाम्पल हमारे पास है बच्चों रिडक्शन ऑफ एथिन। तो एथिन का फॉर्मूला होता है सी टू एच फोर और इसका रिडक्शन होता है तो क्या बनता है सी टू एच सिक्स, ठीक है। जो हमारे पास रेट है वो किस पे डिपेंड करेगा, एथिन की वन कॉन्सेंट्रेशन टर्म पे, है ना। दूसरा बच्चों हमारे पास है, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस हो उसका जो डिके होता है, चाहे वो नेचुरल हो चाहे वो आर्टिफिशियल हो, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक के थ्रू ही होता है। तो यहां पर हम लिखेंगे decay of radioactive substance by artificial और नेचुरल प्रोसेस, कुछ भी करो, है ना। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है radium R A eighty six two two six और इसका जब डिके होता है तो एक helium molecule, helium atom sorry निकल जाता है और हमें मिलता है बच्चों आर एन यानी रेडॉन। तो ये हो जाएगा 84 और ये हो जाएगा 222, है ना। This is radium radon. Radon कौन से ग्रुप का मेंबर है? Inert gas. Radium S block, और एस ब्लॉक में भी जो है एल्कलाइन अर्थ मेटल है ना, सेकंड ग्रुप का। क्लियर हो रहा है? तो 86 226 इसका मास है, एटॉमिक नंबर है। तो ये तो डिसिंग, disintegration of radioactive substance carried through first order reaction. तीसरा हमारे पास एग्जांपल है decomposition of, decomposition of N two O five and N two O, है ना। इन दोनों का डिकम्पोजिशन भी जो है फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक के थ्रू होता है। क्लियर? बस एग्जाम्पल थोड़ा सा याद रखने, है ना। अच्छा, यहां पर रेट कैसे लिखेंगे? देखो rate equal to के और रेडियम की कॉन्सेंट्रेशन, है ना, और यहाँ पर दोनों हो जाएगा अपने आप ही। तो ये मैंने आपको एग्जांपल बता, बता रखा है, है ना, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक जब मैंने आपको पढ़ाया था। तो फटाफट से नोट करो जल्दी से। चलो अब बात करते हैं कुछ ग्राफ्स की, जिनमें हम लोग इसको क्या हो गया, हाँ, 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 हाँ। तो देखो बच्चों, एनसीईआरटी में दो तरह के ग्राफ बने आपके पास, है ना, जिनमें हम लोग कंसंट्रेशन और एक बार टाइम के बीच ग्राफ बनाएंगे, है ना। देखो किस तरह से आता है। तो सबसे पहले इक्वेशन लिखते हैं, हमारे पास है L N R equal to minus K T plus L N R zero, ठीक है। अच्छा, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है, y equal to M X plus C. और बच्चों अगर हम इसके और t के बीच ग्राफ देखें, देखो है ना, यहां पर आप आओ एल एन आर, ठीक है, और यहां पर आओ आप t, clear. और तो हमारा जो स्लोप होगा वो बिल्कुल ऐसे बनेगा, स्लोप इक्वल टू हो जाएगा माइनस के, और यहां पर हमारी जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो होगी R zero, L N R zero, ठीक है। तो देखो एल एन आर जीरो यानी जो रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन वो धीरे धीरे कम हो रही है, तो एल एन आर और टी के बीच इस तरह का ग्राफ बनेगा। दूसरा, अगर आपको log R zero by R के बीच ग्राफ बनाना है तो स्लोप क्या होगा हमारे पास, K by two point three zero three T, clear. तो इसके और टी के बीच ग्राफ बनाना है, देखो log R zero by R और यहां रखेंगे टी, ये इधर हो जाएगा, ठीक है। तो जो हमारा स्लोप होगा ये वो किसके बराबर होगा, K by two point three zero three, बस। तो इस तरह से हम जो है टाइम और एल एन आर और इन दोनों के बीच ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। तो नोट करो फटाफट, एनसीईआरटी में बने हुए ग्राफ।
तो बच्चों नेक्स्ट हमारे पास है integrated rate equation for first order reaction when reactant and product are in gas phase. अभी आपने जो है सॉलिड के लिए देखा है, ठीक है। अब हम बात करेंगे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट जब गैसियस फेज में हो तो तब हमारे पास रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला क्या होगा। क्लियर। अब देखो बच्चों, इक्वेशन हमारे पास है कि एक हमारे पास ए गैस है जो बी और सी प्रोडक्ट बना रही है। तो यहां पे पहले मैं आपको कुछ टर्मिनोलॉजी समझा देता हूं। अगर मान लिया जाए पी आई है तो पी आई का मतलब क्या होता है बच्चों, initial pressure of reactant A, ये तो हुआ ए का इनिशियल प्रेशर, ठीक है। पी टी का मतलब होता है टोटल प्रेशर, ये आपने राउल्ट लॉ में पढ़ा होगा, और P A, P B and P C equal to partial pressure of, partial pressure of A, B and C. Clear. अब देखिए बच्चों, आपको मालूम होना चाहिए कि जो प्रेशर होता है वो डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल होता है, नंबर ऑफ मोल के। तो गैस के केस में कॉन्सेंट्रेशन को हम किससे डिनोट करते हैं, प्रेशर से, ठीक है। और जब बच्चों सबके सब एक साथ होते हैं तो उसका जो टोटल प्रेशर होता है वो किसके बराबर होता है, उन सबके पार्शियल प्रेशर के सम के बराबर होता है, मान लें, ठीक है। तो जो भी कंसंट्रेशन होगी वो हम किसमें करेंगे, प्रेशर में डिनोट करेंगे, ठीक है। तो देखो सपोज मान लिया जाए हमारे पास जो रिएक्टेंट है उसकी कंसंट्रेशन टी जीरो टाइम पर किसके बराबर होगी, उसके प्रेशर के बराबर होगी। तो मान लीजिए इसका जो प्रेशर है वो पी आई एटीएम है इनिशियल, तो इनका इनिशियल प्रेशर क्या होगा, जीरो एटीएम और जीरो एटीएम। क्लियर। अब टी टाइम पर, टी टाइम पर कुछ ना कुछ जो रिएक्टेंट है वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। तो मान लिया जाए कि एक्स एटीएम बी बन रहा है और एक्स एटीएम सी बन रहा है, तो जो पी आई का, सॉरी, जो ए का प्रेशर था वो और कम हो गया, वो कितना हुआ, P I minus X ATM, ये तो हुआ एक्स, एक्स एटीएम इधर चला गया, एक्स एटीएम इधर चला गया, प्रेशर थोड़ा सा कम हो गया। क्लियर। अब देखो बच्चों, जो टोटल प्रेशर होता है पी टी इक्वल टू होता है सबके पार्शियल प्रेशर के बराबर, है ना। अब देखो P T equal to P A क्या है, पी ए मतलब इसका पार्शियल प्रेशर, तो इसका पार्शियल प्रेशर कितना हमारे पास है, P I minus X plus P B कितना है, X atom, X, P C कितना है, एक्स। क्लियर? इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा बच्चों पी आई प्लस एक्स। ठीक है, टोटल प्रेशर क्या है, पी आई प्लस एक्स। अब देखो, अब हमने क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो P T equal to P I plus X, तो यहां पर एक्स इक्वल टू आ जाएगा P T minus P I. Clear? अब देखो बच्चों, जो ए का पार्शियल प्रेशर है, जो ए का पार्शियल प्रेशर है वो क्या है हमारे पास, पी आई माइनस एक्स, ये है। अब यहां पर एक्स की वैल्यू रखो तो ये आ जाएगा P I minus P T minus P I, correct. P I P I ये प्लस में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा बच्चों two P I minus P T. ये देखो, तो जो ए का पार्शियल प्रेशर है टी टाइम के बाद वो इतना होगा। ए का partial pressure after T time वो कितना हो रहा है, इतना होगा। क्लियर? अब देखो, इतना नोट करते जाओ फटाफट, है ना, इसको मैं मिटा दे रहा हूं यहां पे, ठीक है। अब जो हमारे पास फर्स्ट ऑर्डर के लिए रेट कांस्टेंट था वो क्या था, K equal to 2.303 by T, और हमने लिखा था log initial concentration of reactant by the final concentration, ठीक है। अच्छा, यहां पर हम जो है रिएक्टेंट के इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन को क्या लिखेंगे, ए। तो इस केस में क्या लिखा जाएगा बच्चों, 2.303 बाई टी लॉग तो ए बाई पी ए, ये तो हुआ ए बाई पी ए, ठीक। तो हमारे पास 2.303 बाई टी लॉग ए इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, पी आई, पी आई, ठीक है, बाई फाइनल कॉन्सेंट्रेशन कितनी आई, पी ए, और पी ए की वैल्यू कितनी है, two P I minus P T, two P I minus P T. तो ये हमारे पास जब रिएक्टेंट गैस फेज में हो तो उसके लिए रेट इक्वेशन आ गई। क्लियर? तो नोट करो जरा फटाफट।
तो बच्चों नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है half life of a reaction. देखते हैं कि half life of a reaction क्या होता है, डेफिनेशन क्या होती है और इसके लिए जो हम इक्वेशन बताएंगे यानी जो फॉर्मूला डिराइव करेंगे वो किस तरह से करेंगे। तो चलो डिस्कस करते हैं हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन। सबसे पहले हेडिंग डालिए बच्चों, half life of a reaction. Half life of reaction is represented by T half. क्या होगा बच्चों? T half. अब देखो एक एग्जाम्पल से हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन समझते हैं। सपोज मान लीजिए हमारे पास एक रिएक्टेंट है और वो क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है, ठीक है। शुरुआत में, शुरू में यानी टी जीरो जब होता है तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कुछ होगी और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन जीरो होगी। मान लीजिए यहां पर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है 50 ग्राम, तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन है 0 ग्राम। क्लियर। अब देखो जैसे जैसे रिएक्शन आगे बढ़ती रहेगी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होती रहेगी, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ती रहेगी, ऐसा ही हमने पढ़ा था, ठीक है। अब ऐसा मानते हैं कि कुछ समय बाद after T time, after T time कुछ समय बाद आपने देखा कि जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है वो हो गई है 25 ग्राम, ठीक है, 25 ग्राम हो गई है। यानी आपको क्या दिख रहा है कि जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है वो अपनी इनिशियल कंसंट्रेशन के जस्ट आधी हो गई है आफ्टर टी टाइम। ये तो रहा, यानी कुछ समय बाद आफ्टर टी टाइम जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है वो अपनी इनिशियल कंसंट्रेशन के जस्ट 50% है। तो बच्चों वो टाइम जब किसी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन अपनी इनिशियल कंसंट्रेशन के जस्ट हाफ हो जाती है, 50% हो जाती है, तो उसी टाइम को हम क्या बोलेंगे, टी हाफ। क्लियर। तो चलो डेफिनेशन यहां पे लिख देते हैं। तो यहां पर लिखेंगे half life of a reaction is the time, is time, actual में टाइम है ना, the time in which, in which the concentration of, concentration of reactant, ये तो हुआ the concentration of reactant is reduced to, reduced to one half और 50% है ना, it, it reduced to one half from या of its initial concentration, इनी टी आई एल है ना, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, बस इसी को हम बोलेंगे हाफ लाइफ। ठीक है, half life of reaction is the time, वो टाइम जब कोई रिएक्टेंट अपनी इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन का जस्ट हाफ रह जाता है, उसको हम बोलेंगे बच्चों टी हाफ, और यानी हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन, और it is represented by the T half. Clear हो रहा है? अब हमारे पास दो ऑर्डर रिएक्शन है, यानी एक जीरो ऑर्डर की रिएक्शन है, दूसरी फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन है। इन दोनों के लिए हम टी हाफ का फॉर्मूला डिराइव करेंगे कि जब जीरो ऑर्डर रिएक्शन होती है उसके लिए टी हाफ कैसे निकालेंगे, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी हाफ कैसे निकालेंगे। क्लियर? तो बच्चों सबसे पहले बात करते हैं T half for zero order reaction, है ना। अच्छा इतना तो हो गया ना, चलो इसको मैं मिटाई देता हूं, ज्यादा अच्छा रहेगा तरीके से इसको करते हैं ना। तो नेक्स्ट हेडिंग डालिए आप बच्चों T half for zero order reaction, और उसके बाद T half for first order reaction, है ना। तो समझ गए बात मेरी, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे T half for zero order reaction, ठीक है। अच्छा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला सबको मालूम है, क्या लिखा था हमने बच्चों, K equal to R zero minus R by T, ऐसा कुछ था, ठीक है। तो T इक्वल टू हो जाएगा, T इक्वल टू हो जाएगा R zero minus R by K। K rate constant है, T टाइम है, R जो है फाइनल कॉन्सेंट्रेशन है, R zero क्या है इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ठीक है। अब बच्चों देखो, if T equal to T half, हमने T हाफ निकालना है, ठीक है। तो जो बच्चों हमारी फाइनल कॉन्सेंट्रेशन है यानी R है, वो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन के जस्ट आधी हो जाएगी, ये तो हुआ। तो हम R को क्या लिख सकते हैं, आर जीरो बाई टू। अब इस वैल्यू को फॉर्मूले में रखो, ठीक है। तो T half equal to R zero minus R zero by two, ठीक है, और बाई हो जाएगा के। क्लियर? अब ये आगे निकल के आ जाएगा बच्चों T half equal to R zero by two K, ये हमारे पास फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट हो गया। फटाफट नोट करो जरा, गर्मी ज्यादा है भाई आज, ये वाला क्लियर। अब देखो बच्चों, यहां पर एक चीज आपको समझनी है कि जो हमारा टी हाफ है, यानी जो हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन है, वो रिएक्टेंट की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो यहां पे एक चीज आपको ये ध्यान में रखनी है, T half is directly proportional to the initial concentration of reactant. Clear? तो ये हमारे पास टी हाफ हो गया किसके लिए, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए, है ना। अच्छा, अब दूसरा यहीं पर T half for first order reaction, है ना, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। क्लियर? अब देखो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट हमारे पास क्या था, K equal to 2.303 by K नहीं भाई टी, है ना, और यहां था बच्चों लॉग ए नहीं लिखेंगे, आर लिखेंगे, आर जीरो बाई आर, ऐसा था। क्लियर? ठीक है। अब क्या करें, ये टी को मैं इधर ले जा रहा हूं, के को इधर ला रहा हूं, है ना, तो ये हो जाएगा बच्चों हमारे पास K T equal to 2.303 by K log R zero by R. Clear? अब वही कहानी यहां पर दौड़ा दो, if T equal to T half, है ना, तो जो हमारा आर है वो किसके बराबर हो जाएगा, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन का जस्ट आधा। ठीक है, अब इस वैल्यू को यहां रखो, तो टी की जगह में हम रखेंगे T half equal to 2.303 by K, और यहां पर हो जाएगा, सॉरी यहां पर हो जाएगा बच्चों लॉग आर जीरो तो ऊपर वैसे रहने वाला है, नीचे क्या हो जाएगा R zero by two, R zero R zero cut जाएगा, तो इतना पहले इतने को सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा बच्चों हमारे पास लॉग टू, और लॉग टू की वैल्यू होती है तीस दस point three zero one zero. Clear? तो अब देखो, अब आ जाएगा हमारे पास T half equal to two point three zero three by K और इंटू हो जाएगा zero point three zero one zero. तो बच्चों ये निकल के आ जाएगा T half equal to zero point six nine three by K.
बस ये आपको ध्यान रखना है। तो ये हमारे पास टी हाफ किसके लिए आ गया, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, और ये हमारे पास टी हाफ किसके लिए आ गया, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। अब देखो बच्चों, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में जो टी हाफ है वो रिएक्टेंट की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन के इंडिपेंडेंट है, देख रहे हैं ना, यानी there is no dependence on T half of initial concentration of reactant. तो यहां पर हम लिखेंगे टी हाफ रिएक्टेंट की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होता, यानी होता ही नहीं है बोलने का मतलब। तो अच्छा, इसको लिखने का अच्छा तरीका, ये मत लिखो, ये लिखो टी हाफ इज इंडिपेंडेंट, ज्यादा अच्छा रहेगा, independent of initial concentration of reactant, जबकि यहां पर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्लियर हो रहा है कुछ? तो फटाफट से नोट करो, यहां पर T half for zero order reaction और यहां पर T half for first order reaction. Clear हो गया, समझ में आ गया? बहुत ईजी है, कुछ ज्यादा इसमें करना है नहीं, ठीक है। इतना ही टी हाफ के बारे में आपको जानना है। अब देखो बच्चों, एनसीईआरटी में यहां पर एक ग्राफ बना है जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए कोई ग्राफ है नहीं, तो मैं आपको एक ग्राफ बना के दिखाता हूं किसके लिए, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। और बच्चों जो ग्राफ बनेगा वो किस किस के बीच बनेगा, यहां पर देखिए, ये जो ग्राफ बनेगा वो बनेगा टी हाफ और आर जीरो के बीच, है ना। तो यहां पर हम लेंगे इधर टी हाफ और यहां पर हम लेंगे ये। तो बच्चों जो हमारा स्लोप होगा वो किसके बराबर होगा, वन बाई टू के के बराबर, बस, ठीक है। तो ये ग्राफ भी आप नोट करो फटाफट, ठीक है। चलो बहुत अच्छी बात है, हमारे पास ये हो गया, क्लियर। तो बस इसमें इतना ही आपको ध्यान रखना है, है ना। चलो अब दूसरा टॉपिक हमारे पास है बच्चों, pseudo first order reaction. Pseudo, pseudo का मतलब क्या होता है, छदम, यानी जो धोखा देता है, दिखता कुछ और है, होता कुछ और है, है ना। तो यहां पर भी ऐसी होगा, दिखेगी कुछ और, होगी कुछ और, धोखा देने वाली। तो हेडिंग डालिए बच्चों, pseudo first order रिएक्शन, है ना, pseudo first order reaction. Pseudo का मतलब क्या होता है? जो कुछ छुपा हुआ होता है, दिखता कुछ और है, होता कुछ और है, धोखा देने वाला है ना। चलो इसको पहले एक एग्जांपल से समझते हैं कि what is pseudo first order reaction. देखो मान लीजिए हमारे पास कोई रिएक्टेंट है ए एंड बी, और ये दोनों क्या बना रहे हैं, एक प्रोडक्ट बना रहे हैं, ठीक। इसके लिए जो हम रेट लिखेंगे वो कैसे लिखेंगे, के ए की पावर वन बी की पावर वन, यानी जो हमारे पास ये जो रिएक्शन है वो दोनों पावर को जोड़ने से सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन बन जाती है। ये तो हुआ ना। तो ये बच्चों कौन सी रिएक्शन दिख रही है आपको, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन। आप इसको ध्यान से देखो, है ना, अभी आपको ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन दिख रही है, लेकिन इमेजिन करो अगर इन दोनों रिएक्टेंट में से किसी की कॉन्सेंट्रेशन, सॉरी किसी की क्वांटिटी, नॉट कॉन्सेंट्रेशन है, किसी की क्वांटिटी ज्यादा हो। देखो मैं क्या लिख रहा हूं, if one of the reactant is in large quantity, अगर इनमें से कोई एक रिएक्टेंट लार्ज क्वांटिटी में हो, मान लीजिए हम इस बी को लार्ज क्वांटिटी में मान लेते हैं और ए को हम स्मॉल क्वांटिटी में मान लेते हैं ना, ठीक है। If one of the reactant is present in large quantity, ठीक है। अच्छा, जब कोई रिएक्टेंट लार्ज क्वांटिटी में होता है तो इट मस्ट बी, ये हो सकता है, it may be a solvent, large quantity, तो इसका मतलब ये एक सॉल्वेंट होगा, क्योंकि जब हम सॉल्यूट और सॉल्वेंट की रिएक्शन करते हैं, दोनों मिलाते हैं, तो सॉल्वेंट हमेशा ज्यादा होता है, सॉल्यूट कम होता है। तो if one of the reactant is in large quantity, मतलब it must be a solvent. तो दूसरा पॉइंट क्या बनेगा, the concentration of solvent remain almost constant. ये तो हुआ, मतलब सॉल्वेंट के मुकाबले सल्यूट की कंसंट्रेशन में चेंज कम होगा, या सल्यूट के मुकाबले सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन में चेंज कम होगा, ठीक है। ये लगभग कांस्टेंट रहने वाला है। और जब बच्चों ये कांस्टेंट रहने वाला है तो जो रेट है इस रिएक्शन का वो किस पे डिपेंड करेगा, उस रिएक्टेंट पे डिपेंड करेगा जिसकी क्वांटिटी कम है। तो कब लिखेंगे, the rate of reaction is depends on the reactant having lesser quantity, less quantity या हैविंग लेस क्वांटिटी। क्लियर हो रहा है? जो कम क्वांटिटी में होगा वो डिपेंड करेगा रेट ऑफ रिएक्शन को, यानी वो डिसाइड करेगा रेट ऑफ रिएक्शन क्या है। समझ में आज बात आ रही? ठीक है। तो बच्चों अब जो हमारी रिएक्शन है वो सेकंड ऑर्डर की हमें दिख रही है, लेकिन एक हमने लार्ज क्वांटिटी में लिख लिया है, तो अब जो हमारी रिएक्शन होगी वो कैसे हो जाएगी? First order reaction. Now the reaction become first order. तो बच्चों इसी फिनोमेना को हम बोलते हैं सीडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। ठीक, तो अब जो हमारा रेट होगा, देखो वो जो हमारा रेट होगा वो क्या होगा, देखो के ए की कॉन्सेंट्रेशन की पावर वन और बी की कॉन्सेंट्रेशन की पावर जीरो, यानी जो अब हमारी रिएक्शन है वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हो जाएगी। क्लियर, समझ में बात आ रही है? तो क्लियर हो गए सारे पॉइंट। सीधी सी बात है, ए और बी, ठीक है, जिसमें से बी ज्यादा है ए कम है, यानी बी सॉल्वेंट है, बी ए क्या है, सल्यूट है। ठीक है, तो पूरी रिएक्शन में सॉल्वेंट की कॉन्सेंट्रेशन पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि सॉल्वेंट की कॉन्सेंट्रेशन लगभग कांस्टेंट रहती है, और जब बच्चों जिस रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट रहती है तो वो रेट ऑफ रिएक्शन में हिस्सा नहीं लेता है। तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो केवल एक ही रिएक्टेंट पर डिपेंड करेगा। तो जो हमारी रिएक्शन है वो सेकंड ऑर्डर के बजाय क्या होगी, फर्स्ट ऑर्डर की। तो इसी टाइप की रिएक्शन को हम बोलते हैं pseudo first order reaction. Clear? ठीक है, तो अब बच्चों डेफिनेशन लिखेंगे, इतना समझ में आ गया? ठीक है, तो अब बच्चों डेफिनेशन क्या बन सकती है, देखो डेफिनेशन क्या होगी, देखो है ना। तो अब बच्चों सीडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की डेफिनेशन क्या बनेगी, देखिए डेफिनेशन बनेगी the reactions which are not truly, which are not truly first order reaction but under certain condition it become first order reaction.
are called pseudo first order reaction. समझ में आ रही बात? ठीक है, यानी कुछ ऐसी रिएक्शन जो ट्रूली फर्स्ट ऑर्डर की नहीं है, दिखने में वो सेकंड ऑर्डर है, लेकिन कुछ सर्कमस्टांसेस के हिसाब से यानी कुछ कंडीशन के हिसाब से वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन बन जाती है। तो ऐसी रिएक्शन को हम बोलेंगे बच्चों सीडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। तो अब हमारे पास दो ऐसे एग्जांपल है जहां पर हम सीडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन को देखेंगे। क्लियर हो रहा है? ठीक है, देखो अब रियल एग्जांपल मैं देना वाला हूं आपको सीडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, है ना। तो मैंने वही बोला था आपको कि दिखने में तो वो सेकंड ऑर्डर है, लेकिन होती कैसे, फर्स्ट ऑर्डर है, ठीक, धोखा देती है, इसीलिए इनको हम बोलेंगे स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। चले एग्जांपल देख लेते हैं। Examples number one, acid catalyse hydrolysis of ethyl acetate, यानी एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हो रहा है in the presence of acid. तो इथाइल एसीटेट का फॉर्मूला होता है बच्चों C H three C double O C two H five. तो वाटर रहेगा ऊपर और यहां रहेगा एच प्लस, तो क्या बनेगा C H three C double O H plus C two H five O H. This is called ethyl AC acetate. अरे क्या लिख रहा हूं मैं अभी, acetate. This is water, this is acetic acid और दिस इज इथेनॉल, है ना, ऐसे बनता है। ठीक, अब देखिए यहां पर जो है, जो इथाइल एसीटेट है वो एक सॉल्यूट की तरह काम कर रहा है और वाटर क्या है, एक सॉल्वेंट की तरह काम कर रहा है। तो चलो बच्चों, अगर मैं टी जीरो पे देखूं तो इथाइल एसीटेट के 0.01 मोल है और वाटर के मान लिया जाए हमारे पास 10 मोल है। ठीक है, तो इन दोनों के मोल शुरू में 0 0 रहेंगे, इसको ढंग से लिख देते हैं, 0 मोल एंड 0 मोल, है ना। अब टी टाइम पर, टी टाइम पर जो है इसके मोल हो गए 0, ठीक है, तो वाटर के मोल हुए 9.9 मोल, तो यहां पर इसके मोल हो गए 0.01 मोल एंड 0.01 मोल।
अब बच्चों देखो, ये तो पूरा के पूरा डिकम्पोज हो गया किसमें, एसिटिक एसिड में और इथेनॉल में, तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन जीरो हो गई। लेकिन देखिए बच्चों, जो हमारे पास वाटर था वो लार्ज क्वांटिटी में था, तो वाटर की कॉन्सेंट्रेशन पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है, वो 10 मोल से 9.9 मोल ही हुआ है बस। तो बोलने का मतलब यह है कि जो हमारा रेट है वो वाटर की कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगा, वो केवल किसकी कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड करेगा, इथाइल एसीटेट की कॉन्सेंट्रेशन पे। तो हमें दिख रहा है सेकंड ऑर्डर है, लेकिन होती क्या है, फर्स्ट ऑर्डर है। इसीलिए बच्चों इसको हम बोलेंगे स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। तो अब रेट कैसे लिखेंगे, rate equal to K C H three C double O C two H five और साथ में वाटर भी लिख लो, तो वाटर की जीरो कंसंट्रेशन पर और C H three C double O C two H five की वन पावर पर डिपेंड करेगा। क्लियर? तो इसीलिए it will be first order reaction. ठीक है, चलो दूसरा एग्जांपल हमारे पास है हाइड्रोलाइसिस ऑफ सुक्रोज। क्लियर? अब देखो बच्चों, सुक्रोज का फॉर्मूला क्या होता है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह है ना, और इसका भी हम करेंगे हाइड्रोलाइसिस। तो सुक्रोज का हाइड्रोलाइसिस क्या बनाता है, glucose and fructose, C six H twelve O six, C six H twelve O six, है ना। तो दिस इज सुक्रोज यानी cane sugar, this is glucose, this is fructose, है ना। अब देखो यहां पर जो वाटर है वो भी बच्चों लार्ज क्वांटिटी में है, तो वाटर की कंसंट्रेशन पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, तो इसीलिए जो रेट है वो वाटर पर डिपेंड नहीं करेगा। तो वो रेट किस पर डिपेंड करेगा, केवल और केवल सुक्रोज के कंसंट्रेशन पर। तो हम यहां पर लिख सकते हैं रेट इक्वल टू के सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह की कंसंट्रेशन पर, बस। तो ये दो एग्जाम्पल है हमारे पास जो सीडो फर्स्ट ऑर्डर के थ्रू अपना काम करते हैं। ये रिएक्शन सीडो फर्स्ट ऑर्डर के थ्रू होती है। क्लियर हो गया? तो चलो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आर्हेनियस कॉन्सेप्ट पर डिस्कस करेंगे। क्लियर? तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।